दूद गरम हो रहा है अब मैं इसमें चाय बनाऊंगी और अब मैं जा रही हूँ पपड को तरने के लिए ये देखिए कि इतना बढ़िया फूल गए पपड़ कि इतना बढ़ा साइज हो गया पपड़ का इतना बढ़ा साइज हो गया पपड़ का बच्चों को बहुत पसंद है मेरे बेटी को ये पापड़ बहुत अच्छे लगते हैं अब ये थोड़े से सिलेवडा तल रहे हैं वह तो चावल के थे ये मैदा के हैं ये देखें ये भी इतने बड़े-बड़े हो गए है दो तरीके के हैं आपड़ बन करके तयार होगे मेरे फ्राइज हैं अब पड़ बन करके तयार होगे मेरे फ्राइज तल लिए ये देखें इतने बड़े-बड़े ये तो हैं चावल के और ये वाले हैं ये मैदा के ये देखें चावल और मैदा के पापड़ बच्चे बहुत खुस हो जाएंगे थेंक्यूँए झाल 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